नमस्कार, मैं Praveenpandey स्वागत करता हूं आपका आपके ही चैनल Pandit Ji में। हमारा आज का विषय बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हमारा आज का विषय उत्पन्ना एकादशी को लेकर है, परंतु आज हम उत्पन्ना एकादशी व्रत विधि या पारण किस टाइम या मुहूर्त क्या है इसके बारे में बात नहीं करेंगे। हम आज वो बात करेंगे जो 99% लोग व्रत रहते हैं फिर भी उसका फल, जिस कारण से उसका फल उन्हें पूर्ण फल नहीं मिलता। मतलब हम संकल्प की बात करेंगे। देखिए, मैं अपने वीडियोस में पहले भी आपको बता चुका हूँ कि संकल्प एक अनुशासन होता है। अनुशासन विहीन होकर किसी कार्य को करेंगे तो वो संपूर्ण तरीके से आप नहीं कर पाएंगे उसे, या उसका फल संपूर्ण नहीं मिलेगा आपको। आप संकल्प की महत्ता बस इसी चीज़ से समझ लीजिए कि आपने किसी को भोजन कराना है परंतु आपने किसी को बोला नहीं है। सडनली आपने दरवाज़ा खोला, सामने जो दिख गया आपने उससे बोला कि अरे भाई आओ खाना खा लो, उसको कैसा महसूस होगा या उसे क्या फील होगा? क्या उसके घर में खाना नहीं बना या उसे कोई और कार्य नहीं है? वो भी सक्षम है। अगर उसी व्यक्ति को आप उस बाकायदे निमंत्रण दें कि भैया मेरे यहाँ सुबह आइएगा, भोजन करना है आपको, तो उस समय उसको कैसा फील होगा? बस इसी से आप संकल्प की महत्ता को समझिए। संकल्प एक तरह का निमंत्रण होता है, एक तरह का अनुशासन होता है। ये बताता है कि आप क्या करेंगे, किस प्रयोजन से करेंगे, ये चीज़। तो चलिए बिना विलंब किए हम संकल्प की वीडियो की शुरुआत करते हैं। हाँ, इसके पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी पूजा में दो तरह के संकल्प होते हैं। पहला, जब आप पूजा स्टार्ट कर रहे होते हैं तो क्या मनोरथ है आपका, किस कारण से आप करना चाह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उसके विषय में होता है। उसके त, उसके बाद जब वो आपकी पूजा या कर्म आपका पूरा हो जाता है तो फिर आप एक और संकल्प छुड़ाते हैं। उसे आप उसमें ये बोलते हैं कि मैं यथाशक्ति पूजन किया हूँ, अगर मुझसे कोई त्रुटि हो तो उसे क्षमा करिएगा, ये चीज़ें कहते हैं आप। तो ये दो तरह के होते हैं। तो इस वीडियो में मैं दोनों तरह के संकल्प को बताने की कोशिश करूँगा एक सरल आम भाषा में, कि बिना किसी विद्वान के, बिना किसी ब्राह्मण के आप किस तरह से संकल्प ले सकते हैं। देखिए, संकल्प के लिए तो कई तरह से आप ले सकते हैं। फ़िलहाल एक नॉर्मल विधि यह है कि हाथ में जल अक्षत लें और अपना मनोरथ बोल दें, क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। और इसी को थोड़ा सा एक सिस्टमेटिक ढंग से, जैसे हम संस्कृत में पढ़ते हैं विष्णु विष्णु पढ़ते हैं, तो इसमें जो पॉइंट हम बोलते हैं, जो मेन पॉइंट होते हैं, जैसे आपका गोत्र, फिर तिथि, मास, तो ये चीज़ें, तो इन चीज़ों को उसमें बोला जाता है।
मैं आम सरल भाषा में इन्हीं चीज़ों को बताऊंगा कि कैसे किस स्थान पे आपको क्या यूज़ करना है। तो बिना विलंब के वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले एक छोटी सी विनम्र विनती है आपसे कि कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों, मित्रों और रिश्तेदारों को शेयर करना न भूलें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सर्वप्रथम जिस दिन एकादशी है, उत्पन्ना एकादशी है, उस दिन आपको सुबह सुबह कोशिश करिए ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं। ब्रह्म मुहूर्त इन द सेंस ऑफ कि सूर्य उदय होने से पहले 90 मिनट पहले का समय ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। सूर्य उदय के 45 मिनट बाद का समय भी ब्रह्म मुहूर्त में आता है। अगर आप सूर्योदय से पहले नहीं उठ पा रहे हैं किसी कारणवश, तो किसी कारण के आलस्य ही आलस्य ही होगा। तो अगर आप नहीं उठ पा रहे हैं तो आप सूर्योदय के बाद 45 मिनट के अंदर उठने का प्रयास करें। उठ जा रहे हैं तो अति उत्तम है। उठिए, स्नान ध्यान कर लीजिए। स्नान ध्यान करने स्नान करने के तुरंत बाद आपके दिन की शुरुआत होती है। तो उस समय आप सर्वप्रथम बोलिए ओम श्री गणेशाय नमः। यहाँ से आपके दिन की शुरुआत हो गई। अब उसके पश्चात आपको अपने सीधे हाथ में, राइट हैंड में अक्षत पुष्प लेना है। अक्षत मतलब चावल के कुछ दाने, और कोशिश करिए कि चावल के जो दाने आप लें वो क्षत न हो, क्षति उनको न पहुंची हो, पूर्ण हो वो, मतलब टूटे हुए ना हो। 4 5 10 दाने की ज़रूरत है। और देखिए अक्षत का बहुत महत्व होता है। इसके विषय में, इस पे मैं एक सेपरेट वीडियो अलग से बनाऊंगा कि किस तरह से अक्षत हमारे जीवन परिवर्तन ला सकता है। तो आप कोशिश करिएगा संकल्प लेते वक्त आप जिस अक्षत का प्रयोग करें उसमें टूटे हुए दान, टूटे हुए चावल के दाने न हो। तो उसको हाथ पे रखिए, पुष्प रखिए, पीला पुष्प हो तो अति उत्तम है, रख लीजिए। थोड़ा सा जल डालिए। जल डाल के आपने बोलना है अपना नाम। अपना नाम, जैसे मैं अपना नाम लेता हूँ, मैं प्रवीण कुमार पांडे, पुत्र अपने पिता का नाम। तत्पश्चात उत्पन्न गौ जो आपका गोत्र हो, जैसे मैं गौतम गोत्र में उत्पन्न हुआ हूँ तो गौतम गोत्र में उत्पन्न। तत्पश्चात भारतवर्षे, भारत देश का आपने नाम ले लिया। इसके बाद अगर आपको अपना मंडल, जो वैदिक मंडल हमारे होते हैं, जैसे हमारे यहाँ वाराणसी क्षेत्र है, तो अगर आपको नहीं पता तो आप अपने स्थान का नाम, जैसे मैं गाज़ीपुर शहर में रहता हूँ, अगर मुझे मंडल नहीं पता है अपना तो मैं स्थान का नाम ले लूँगा। मतलब भारतवर्ष के गाजीपुर क्षेत्र क्षेत्र का निवासी हूँ, इतना आप बोल लीजिए, ठीक है। आपने बोलना है अपना नाम, मैं प्रवीण कुमार पांडे पुत्र श्री, अपने पिता का नाम बोल दीजिए, गौतम गोत्र में उत्पन्न, भारतवर्ष के गाजीपुर क्षेत्र का निवासी हूँ। आज कृष्ण पक्ष की, कृष्ण पक्ष के कार्तिक मास की एकादशी तिथि को मैं उत्पन्ना एकादशी व्रत इस व्रत में अगर आप कुछ चीज़ें क्लॉज याद रखिएगा जो आपके सुविधानुसार है। अगर आप मध्याह्न तक व्रत रखना चाह रहे हैं तो बोलिए मैं एकादशी मध्याह्न व्रत। अगर आप पूर्ण व्रत रखना चाह रहे हैं, मैं एकादशी एकाहार व्रत, मतलब एक बार आप फलाहार करेंगे रात के टाइम पे। अगर आपको निराजल व्रत रहना जो सर्वोत्तम अति उत्तम है, तो आप बोलेंगे मैं एकादशी निराहार व्रत का संकल्प लेता हूँ या लेती हूँ। तो ऐसा आप करिए। ये बोलने के बाद आपने उस जल को किसी साफ जगह, तुलसी जी का पौधा हो या कोई पेड़ पौधा हो, तो वहाँ पे हथेली से गिरा देंगे आप। गिराने के बाद फिर आप हाथ जोड़ के कहेंगे, हे भगवान मुझे सामर्थ्य दे, शक्ति दे कि मैं इस व्रत को संपन्न कर पाऊँ। जो भी मेरे मनोरथ हैं आपसे छुपे नहीं हैं, मेरे मनोरथ को सिद्ध करिए, मेरी रक्षा करें, हम आपके बालक हैं, हमें मुसीबतों से दूर रखें। ऐसा कह के प्रणाम कर लें। उसके बाद आप अपने व्रत की शुरुआत करें। अगर आपको व्रत के बारे में जानना है कैसे हमें क्या करना है, सबसे पहले कृष्ण जी की पूजा हमें क्यों करनी है, फिर विष्णु जी और एकादशी माता की पूजा कैसे करनी है, तो इन, इसके विषय में मैं सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा। मे बी कि आज ही या कल मैं उस वीडियो को अपलोड कर दूंगा, तो आ, उसको ज़रूर देखिएगा। इसके बाद जब ये तो आपके व्रत शुरू होने से पहले का संकल्प हो गया। अब आपको नॉर्मली जब व्रत आपका ख़त्म हो, मतलब द्वादशी तिथि को, द्वादशी तिथि को आप सुबह सुबह सेम ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करना है आपको। स्नान करके ओम श्री गणेशाय नमः। तत्पश्चात फिर से हाथ में आपको अक्षत और जल लेना है। अक्षत, जल और पुष्प, पुष्प लेके क्या फिर से यही सेम चीज़ है, अपना नाम, पिता का नाम या पति का नाम, किस गोत्र में उत्पन्न है, गोत्र का नाम ले लीजिए, फिर किस क्षेत्र, मतलब भारतवर्ष के गाजीपुर क्षेत्र का निवासी हूँ। फिर सेम वही चीज़ें कि कृष्ण पक्ष के कार्तिक मास की द्वादशी तिथि को मैं ये व्रत संपूर्ण किया हूँ। यथाशक्ति जिस तरह से भी मैं कर पाया, श्रद्धा जितनी भी मेरी श्रद्धा थी या श्रद्धा विहीन होके, मंत्र विहीन होके, मैं पूर्ण भाव से आपको समर्पित किया। जिस तरह से भी मैं कर पाया, मैं उस पूज इस पूजा को किया हूँ। भगवान अगर इसमें कोई त्रुटि हो गई हो या कोई हानि हुई हो, कोई बहुत बड़ी मुझसे गलती हो गई हो, छोटी गलती हुई हो, तो उसे क्षमा करें। हमारे परिवार पे, हमारे पे, हमारे परिवार पे, हमारे मित्रगणों पे, सब पे कृपा करें।
इतना कह के जल को फिर किसी शुद्ध स्थान पे गिरा दीजिए, हाथ जोड़ के उनसे क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। बस इतना ही आपको करना है। हाँ, <coughs> बहुत से लोगों को अपना गोत्र पता नहीं होगा तो वो गोत्र गोत्र के स्थान को छोड़ सकते हैं। वैसे अगर पता हो तो बहुत बहुत बढ़िया है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो गोत्र आप एक बार कंसल्ट कर लीजिएगा अपने बड़े बूढ़ों से, बुज़ुर्गों से संपर्क करिए, गोत्र उनको ज़रूर पता होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में कोई ऐसी चीज़ हो जो ना समझ में आई हो तो कृपया मुझे कमेंट ज़रूर करें। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके शंकाओं का निवारण ज़रूर करूँ। मैं डिस्क्रिप्शन में मैं अपना WhatsApp नंबर भी दे दूँगा, अगर कोई दुविधा हो, नहीं बोल पा रहे हैं या कुछ भी, तो एक बार आप मुझे उस पर WhatsApp पे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपका रिप्लाई करूँ। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, आपका दिन मंगलमय हो।